Hello friends, बहुत बहुत स्वागत है आपका SuperfastStudyAndExperiment पर। तो दोस्तों, इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं types of take-up in conveyor Belt. Conveyor Belt में अलग-अलग टाइप्स के Take-up unit का इस्तेमाल किया जाता है। तो वो कौन-कौन से टाइप्स के Take-up unit होते हैं, उनका क्या-क्या नाम होता है और वो कैसे होते हैं, Take-up unit का क्या-क्या फंक्शन होता है, इसके ऊपर वीडियो पहले से अपलोडेड है। इस वीडियो के एंड स्क्रीन पर मैं उसका भी आपको लिंक दे दूंगा, है ना। तो फिलहाल इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं, बने रहिएगा वीडियो में अंत तक। Conveyor Belt में मोस्टली तीन टाइप के Take-up unit का इस्तेमाल किया जाता है। पहला होता है Screw Take-up, दूसरा होता है VGTU जिसका फुल फॉर्म है Vertical gravity Take-up unit, जिसका सबसे ज़्यादा इस्तेमाल किया जाता है, और तीसरा है HGTU यानी कि Horizontal gravity Take-up unit. तो सबसे पहले बात कर लेते हैं Screw Take-up unit का। Screw Take-up unit छोटे Conveyor Belt में इस टाइप के Take-up unit का इस्तेमाल किया जाता है, जिसमें हेड पुल्ली और टेल पुल्ली होते हैं। इसमें बैंड पुल्लीज नहीं होती है और जो इसका टेल पुल्ली होता है वहाँ पे स्क्रू अरेंजमेंट होता है, जिसकी वजह से टेल पुल्ली एक फ्रेम के साथ फिक्स होता है जो कि आगे और पीछे मूव कर सकता है, और इसी से बेल्ट के टेंशन को सेट किया जाता है और बेल्ट को भी एडजस्ट किया जाता है। तो इसे कहा जाता है Screw Take-up unit. दूसरा टाइप का जो Take-up unit है वो है VGTU, Vertical gravity Take-up unit. Medium size से लेकर लॉन्ग साइज Conveyor Belt में इस टाइप के Take-up unit का इस्तेमाल किया जाता है। इसमें दो बैंड पुल्ली होता है और जैसा कि आप इमेज में देख रहे हैं कुछ इस तरीके का अरेंजमेंट होता है, और इसका जो Take-up पुल्ली है वो एक फ्रेम में इस तरह से स्लाइडिंग मूवमेंट कर सकता है अप और डाउन, और उस फ्रेम में वेट को वेट अटैच रहता है, वेट को अटैच किया जाता है जिसे कि काउंटर वेट कहा जाता है। तीसरा टाइप है HGTU यानी कि Horizontal gravity Take-up unit. इस टाइप के Take-up unit का इस्तेमाल लॉन्ग Conveyor Belts में किया जाता है और कुछ स्पेशल केसेस में जहां पर कुछ Conveyor Belts होते हैं जहां पर स्पेस नहीं होता कि Take-up unit को नीचे सस्पेंड किया जा सके, ऐसे जगह पर Horizontal gravity Take-up unit का इस्तेमाल किया जाता है। इस टाइप के Take-up unit में चार बैंड पुल्ली होती हैं और इस तरह से जैसे कि आप इमेज में देख रहे हैं Conveyor Belt को ऐसे चारों बैंड पुल्ली से के थ्रू Take-up पुल्ली पे ले जाया जाता है। Take-up पुल्ली एक ट्रॉली में फिक्स रहता है जो ट्रॉली आगे पीछे मूवमेंट कर सकती है और उस ट्रॉली में स्लिंग के थ्रू काउंटर वेट अटैच कर दिया जाता है और स्लिंग जो होता है वो रोप पुल्ली के थ्रू क्रॉस होकर के फिर सस्पेंडेड वेट को होल्ड करके रखा रहता है ना। तो इसमें क्या होता है, जो ट्रॉली है जिसके ऊपर टेकअप पुली फिक्स है वो हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में आगे पीछे मूवमेंट कर सकती है, ठीक है। तो ये हो जाता है आपका HGTU, horizontal gravity take-up unit. तो ये हो गया friends types of take-up unit used in conveyor belt. तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको काफ़ी पसंद आई होगी। अगर एक परसेंट भी ये वीडियो आपको हेल्पफुल लगी हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। फिर से मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा।